Hello, dear student, तो जैसा हम ने लाष्ट लेक्चर में यहाँ पर हमने Lewis.structure को बनाने का तरीका हम गया था और किस तरीके से Lewis.structure में formal charge concept को introduce किया गया, क्यों introduce किया गया, उसको formal charge concept के हिसाब से हम जो correct Lewis.structure उसके बारे में हम किस तरीके से identification कर सकते हैं, उन सब पर बारे में हमने अच्छी से समझ गया था बच्चों आब हम स्टाइठ करते बच्चों यहां पर घ्जामपल जो कि आपको लुएज रूइस डोट इस्टुच्चर से रीलेटेड थे और हम और भी ग्जामपलों का लुज्ज डूट स्ट्रक्चर बनाना सीखेंगे बच्चो एक एक करके ठीक है आई होप सकते आपको समझ में आएगा तो यहां पर समझते एक्जामपल इक्जामपल बेस्ट अन लुज स्ट्रक्चर ठीक है किस तरीके से यहां पर आपका फॉर्मल चार्ज का इंट्रॉड इंट्रॉडक्शन हुआ था उस चीज़ों को भी मेरे आपको बताया था तो उसी चीज़ को बैसे हम कॉश्चन देखते बच्चो सबसे पहला फर्ष्ट एक्जामपल एक्जामपल फर्ष्ट एस ओफोर टू माइनस एसओ फ़ोर टू माइनस का मुझे अगर टूटल वेलेंस एलेक्ट्रों कैसे निकालेंगे सेलफर के आउटरमोस शेल में आपके वेलेंस शेल में कितने एलेक्ट्रों होते हैं तो यहां पर कितना हो जाएगा 6 multiply by 4 multiply by 6 6 इसके भी 6 इसके भी कितना हो गया बच्छो 24 24 प्लस 6 याब 30 और यहां पर यह 2-2 का मतलब क्या जाएगा बच्छो incoming electron minus 2 का मतलब क्या जाएगा incoming electron ठीक है minus 2 का मतलब यहां पर आपका क्या हो जाएगा बच्छो incoming electron यहां पर आपका two minus है ठीक है यह आपका two minus है तो यहां पर आपका incoming electron हो जाएगा तो इंकमिंग कितनी एलेक्टोन है बच्चों दो एलेक्टोन होते हैं तो यहां पर एट मुल्टिप्लाइब यहां पर कितना हो गया फाइफ तो कितना आएगा बच्चों यहां पर 40 एलेक्ट्रोंस है अब टोटल बंड इलेक्ट्रोंस निकालेंगे तो आप जानते टोटल इलेक्ट्रोंस का मतलब क्या हो जाएगा बच्चों एक बंड बनाने में 2 इलेक्ट्रों काम कितने बनाने की काम आएगा बच्छों बनाने की काम आएगा और यह सारे के सारे बॉन्ड आपके कौन से नेचर क्योंगे कोवलेंट इन नेचर थोड़ा सा आधनी क्रिक्टर हर किसी होता है ठीक है आप देखो आप हम चेक करते हैं यहां पर टोटल लॉन पेर एलेक्ट्रोन तो क् ओल धोड़ यहां पर आजेगा ट्वंटीफॉर एलेक्ट्रों तो इसका मतलम यहां पर एक लॉन पर में आपके दो ओडिवल तो इस तरीके से हम बनाएंगे अब तो यहां पर हम चार बनेंगे चार हमारा किस तरीके शेए बनेगा देखो हम किसको लोगे एश त थो इने सकता है एक आपके दिमाग में ऐसा भी आ सकता है कि एसा भी स्ट्रक्चर तो हो सकता है यूँगे इस्ट्रक्चर वाल और इस्ट्रक्चर टू अब देखो अब हम बात करेंगे तो यहां पर आप हम सबसे पहले को अरेंज करने स्टार्ट करते हैं तो अरेंज कैसे करेंगे देखो यहां पर बनागी यह वाला काम हमारा हो चुका है टूटल बॉर्ड इलेक्ट्रोड का अब देखो कि यहां पर ऑक्सीजन के एक बॉर्ड में पाटिसिपेट कर लिया तो इसके वेलेंशन में कितने अलेक् इसे तरीके से भी में पर भी मनें कितने बनागी वैच्चो है आप देख सकते हो दिक टू यहां पर आपका एक तरल कि कि तो दोनों के दूनों में बना दीए अब में पास ना तो के इंकमिंग एलेक्ट्रोन ने अब यहां पर आपके पांच एलेक्ट्रोन होगे अब दोखेजे आपके कौन सा तो हम बोल सकते हैं कि अगर अपने दो इस तरफ बनेगा तो यहां पर कितना हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच छे अब दो इलेक्ट्रों तो आ रहे हैं लेकिन पाटिसिपेट नहीं करना है यहां पर मैं इस तरीके से हल पर इसको बना लंगे अब देखो यहां पड्शलफर के कितने लेक्ट्रों हो खुस्थर्ण होते हैं आउटर्मॉशइंग कर रहा है तो दहूं एक दो तीन चार पाँच छे साथ न यहां पर आपको बताया था यहां पर है क्ला ही यहां है का यूँ कहां का यह इसका और पूरा और स्टुक्चर आपका आप क्या कर रहा है। फोलो करना है. ठीक है यह आपका अप्टे टूल को फोलो करना है यह तो हमारी बात हुई इस तरीके से अब यहां पर देख सकते ही कि यहां पर देखो सबसे पहले एक ने बनाया तो बचे कितने इसके पास पाच और दो एक्स्टरनल इलेकर्ण में लगा दिया देखो यहां पर भी सिमिलर हुआ यहां पर भी इसी तरीके से अब यहां पर भी बीच वाले उक्सिज्ट ने दो बॉंड बनाया दो बॉंड इसके पाटिसिपेंट की बॉंडिंग में तो आउटर में कितने बचे बच् यहां तक कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से विभणा रहा हूं आप यहां पर Sulfur की कितने इलेक्ट्रों की दू आउटर मोशल में कितने बैचे बच्चों आपको समझवे आ गया गया दोनों इस्ट्रक्चर आपके इसमें भी ऑक्टेट सुल्फिल हो रहा है दोनों इसमें वाली बात क्या है दो कि तरीखे से हम यह गजांपल आप को करेंगे structure to both are follows both our follows i objected rule को दोनो आपके objected rule को follow करते हैं तो कौन सा structure से होگा तो अब हम चलते हैं बच्चोप के next step Daugh अगर मैं इस पर formal charge निकालना चाहूँ तो it literally और आप निकाल लो देखो रांड करके निकाल लो तो कितना होगा एक दो तीन चार पांच छे साथ इस पर साथ तो यहां पर कितना जाएगा तो हमनोरे एक दो तेन चैल पाय्च छे तो यहां पर आगी नहां यहां पर शाय आपका इस तरीक से माइन यहां पर भना लिया जी अब यहां पर मुश्यार्ज चैने कर भी अकूल स्कृश्म कितने आजाएगा बच्छो देखो यहां पर हो जाएगा six minus seven equal to minus one यहां पर formal charge आपको खुद calculate कर सकते हो formal charge six minus seven equal to minus one यहां पर कितना होगा बच्छो यहां पर देखो यहां पर formal charge आपका हो जाएगा six minus one two three four five six और यहाफ एलेक्ट्रोन coordinate board as a normal bond in formal charge calculation यहां पर तो यहां पर अगर मैं फर्मिल चाइज करना तो निकलेगा बच्चों देखो ध्यान से समझना यहां पर कितना होगा प्लस टू अब आप देखोगें कि यहां पर इन इस्ट्रक्चर वन इन इस्ट्रक्चर वन formal charge equal to formal charge on sulfur atom on sulfur atom is equal to plus 2 this cannot be possible this cannot be possible जो कि आपका possible नहीं है ठीक है so structure 1 is incorrect structure 1 is incorrect ठीक है structure 1 आपका incorrect होगा यह तो हम पहली बात तो हमने बता दिया कि structure 1 आपका क्या होगा बच्छो incorrect होगा क्यों होगा वो भी मैंने reason आपको बता दिये ठीक है now अब हम चलते structure 2 पे तो structure 2 पे क्या होगा in structure 2 in structure 2 to follows octet rule octet rule as well as as well as formal charge formal charge rule formal charge rule दोनों को फोलो कर रहा है बट here बट here लॉन पेर लॉन पेर repulsion is acting highly amount लॉन पेर लॉन पेर repulsion विल ऐच्ट स्ट्रक्चर सेकेंड इस इसी से इसी प्रॉब्लम को हटाना अब इसी प्रॉब्लम को हटाने के लिए स्ट्रक्चर सेकेंड की गलत होने का रीजन जो है वह क्या है इसको समझना ध्यान से यहीं से हमारा एक नया अब देखो यहां पर क्या होगा यहां पर बड़े ही तरीके से अगर मैंने अब देखो यहां पर प्लस टू चार्च क्यों आ रहा है संप्लफर के ओपर प्लस टू चार्च क्यों आ रहा है तो थि कौड़ीने है अगर मैंने यहां पर स्ट्रक्चर्चर्स structure of structure of SO4 2 minus is replaced by replaced by is replaced by replaced by following structure following structure हम ने इसको इस से replace करूंगा ठीके इसको मैंने इस से replace किया देखो यहां पर इस से replace कर दिया इसको मैंने इस से replace कर दिया बच्चो यह मैंने लुईस डोट structure बनाया ठीके अब देखो कि इसको मैंने इस से replace क्यों किया इसा क्या होगा कि इसको मैंने इस से replace किया देखो दिस structure is दिस structure is this structure is experimentally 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 defined defined by bond bond order bond की character experimentally defined यह structure आपको किसे define है बच्चो experimentally define है experiment में जब मैं ने देखा तो sulfur और oxygen के बीच sulfur और oxygen के बीच क्या बच्चो यहां पर partially partially double bone character आया partially double bone character आया partially double bone character देखने की वज़े से यहां पर उसने double bone लगाया ठीके यही इसके बारे में तो हम आज़े resonance में पढ़ेंगे लेकिन अभी आप समझ लो कि यह आपका experimentally defined था अब यह structure इस तरीके से आया अब इस तरीके से आया अब इस तरीके से में में आपको बढ़ेंगे किस तरीके से मुझक को structure बनाना है हम को structure बनाना है ठीक है अब हम इस structure में formal charge calculate करेंगे तो यहाँ पर formal charge कितना आ जाएगा बच्चो फॉर्मल चार्ज निकाल सकते है यहाँ तो यहाँ पर six minus seven equal to minus one यहाँ पर भी कितना आ जाएगा six minus seven equal to minus one formal charge निकाल लिया यहाँ फॉर्मल चार्ज अगर में निकालूंगा तो कितना आएगा बच्चो यहाँ पर दो नान पर होगे यहाँ पर भी दो नान पर होगे ठीक है अब दो यहाँ पर ठीक है यहाँ पर किसे निकालेंगे इक्वाल टू वायं तू त्रीस फॉर फाइफ सिक्स इक्वाल टू जी रो यहां पर सिक्स माइनस सिक्स इक्वाल टू जीरो और यहां पर जो फ्रमल चार्ज होगा वह कैसे निकालेंगे इसके चार वर कितने ऐलेक्टों ने तो देखो अब यहां पर आपका सलफर पर जीरो हो गया ठीक एसा करने से फॉर्मल चार्ज पर जीरो हो गया तो यह जो स्ट्रचर एक्चुली मैं अगर मैं देखो कि अब देखो यहां पर आप लोग देख सकते हैं सारे इटम का उप्टेट निकालना चाहूंगा तो सब्सक्राइब करते हैं ठीक है तो क्या है तो यहां पर यहां पर यहां पर इसको तो में पर तो इसने स्टुक्चर थर्ड नीनियुक्तूर था अच्टुटर थर्ड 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 कैंनौट फॉलों चैननाच फॉलों और टेट रू थाल रूज आपक्ते रूज को में एसट तो तर्ड़ केंनुक्त कलो यहां खियां करते हैं और लिजाए्टूर एक होगा कितने क्या हुआ है तो यहां पर आपका ऑप्टेट रूल नहीं होता पहली बात गलत ठीक है की चार्ज क्पार्ट क्या आपको बताता है यहां पर यहां पर exception के यहां पर अब exception क्रेट रहोग और भी मोलूकुल में देखा गया वह आपको आगे बताता हो exception वह हैं और exception क्रेट है हाई ड्रेड हाई पर वेलंट इस अ हॉप कर वेलंट आप जाने वे जरे लिए अच्टीन आर थारे मिन्स अर्य मैंट म्यड to record a live third period element, can, can accommodate, can accommodate more than, more than eight electron, eight electron, can accommodate more than eight electron, third period or third period element, eight, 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 electron, can accommodate, if I talk about phosphorus, sulfur, third period, arsenic, xenon, and here we can talk about, and this way you can have phosphorus, phosphorus, chlorine, bromine, iodine, all those you can do, so you can have a very small electron. है senि इसा वुकूरिए नहीं सदस्क्राइशर थर्टे संदेंस कि इसक्क्राइव method ने ऑкі दुर्स करने में एक तरफ हम सब्सक्राइब और दोनों कि comparison आपको बताऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा अगर मैं अक्सिजन लेता हूं तो oxygen में देखो कि आप oxygen का 8 होता है तो यहां पर क्या जाएगा 1s2 2s2 2p6 2p4 आप देखो क्या इसका अगर में देखना चाहूँगा तो इसके और अब excellent shell में कितने है वैलेंस द fel mu यहां पर आपके कितना ए वैलिंचल में यहां पर आपके six छे छेल्अ मैं आपके लेकिन थ्री कॉंटम नंबर प्रिंसिपल कॉंटम नंबर थ्री के लिए 3D मी डिफाइन होता है जिसके अंदर कितने इलेक्ट्रो ने बच्चो अभी जीरो जीरो इलेक्ट्रों है तो यहां पर वेकंट डी और वाइटल होने की वजह से वेकंट डी और वाइटल होगा और वेकंट डी और वाइटल होने की वजह से क्या होगा बच्चो यहां पर मैंने बनाया 3S2 यह मैंने बना दिया बच्चो आपका 3P4 ठीक है 3P4 मैंने बना दिया अब क्या होगा यह मैंने 3D5 बना रहो ठीक है 3D5 3D सुरी 3D बना दिया ठीक ह अब क्या होगा कि यह इलेक्ट्रों अपनी कोवेलेंसी शो करेंगे इसके बारे में और भी बताओंगा डेप्ट में लेकिन अभी इतना समझेगी यह आपके अनर्जी लेके बाहर जाएंगे तो आपको क्या बना लेंगे बच्चो यह धियां से यहाँ पर कितने कितने मौन अब एक इलेक्ट्रों तो सल्फर का एक इलेक्ट्रों और शिक्स अन्पेर एलेक्ट्रों होगे तो मतलब बनाने की रखेंगे और बनाने की केपिसिट्री मतलब सकते यहाँ पर तू यहां पर को टू डि नहीं होता है तो यहां परOFF grandsion को पमिलेंसी को बढ Master सब्सक्राइब करें से अगर आप लोगे कि फॉस्फोरस आपके कितने रख सकता है तो फोस्फोरस के केस में इसी तरीके से हम समझते हैं दो ध्यान से समझेंगे यह मैंने बता दिया यहां पर फोस्फोरस का 15 तो 1s2 2s2 2p6 3s2 3p3 और इसका 3db होता है जिसके अंदर तो इसके मतलब यहां पर कोई आपका वेकेंट और बैटल प्रजेंट नहीं है अब यहां पर देखो तो आप समझ सकते हो बच्चों यहां पर दियान से कि आपर मैंने इसका 3d5 बना दे देखो दियान से समझना यहां पर मैंने जिए इस का 3d5 बना दिया आप देखो यहां पर कया करेंगे रुचो वर एस टू यह दिखो अब क्या करेंगा फिर इसी फिनोमेन पर अब करेंबव होपी और अभल पर यहां पर यहां जाएगा तो यहां पर क्या बन जाएक रहाँ यहां पर आपका यह इस तरीके से बन जाएगा अब आप देख सकते हों कि यह आप कितने बन बना सकता है एक दो तीन चार पांच बनाने की वज़े से यहां पर टैन इलेक्ट्रों आपके बंडिंग में होंगे और यहां पर जो कितनी होगी प्लेसिक्स यहां पर कितनी होगी को वैलेंसी प्लस फाइफ तो इसी तरीके से आपका यहां पर प्रोब्लम क्रेट हुआ कब जब आप थड हम थड प्यृड की बात करेंगे तो आपका इस तरीखे से आपको Cr棉मेंट होंगे तो इसी को फिर यहां पर डिफैंड किया गया कि अगर हम थड प्यृड के यहां पर यह थांथ करेंगे था और अधर क्रेंगaky तो आप अपने आप पूछ लेते हैं इन में से आपको अब्जेक्टिव कोश्चन देंगे और आप से पूछा जा सकता है कि आप लोग सीधा बता सकते हो जिसमें आपके एक्स्पांड हो जाएंगे मतलब आपके एट इलेक्ट्रों से ज्यादा इस थियोड को भ्यान से समझें चल रहा है इसी तरी के सिय वाले स्ट्रक्चर को हम लोगा में क्या बोल दिया तो यहीं की वज़़ा से हमने इस थियोडी को सही बोला इसका मतलब तो इसका मतलब इस ट्रक्चर आपको यहां फेल हो गया इस इस ट्रक्चर का पहला एक्सेप्शन है तो आप लोगों को आप समझ में आ गया होगा इसी तरीगे से अगर अब मैं कर ना कि और इंद्ध हटा कर सकते हों षां पर अगला देखते हैं अगला इस्ट्रक्चर अगला एग्जामपल में लेता हूं अगर मैं एसो सी एल टू का स्ट्रक्चर बनाना चाहूंगा अब आप लोड टोटल वैलेंस सेलेक्टर मुझे निकाल लेगी कोई जरूत नहीं है आप लोड खुछ से एक बार कोशिश करो मैं आपको इस इंपले बता देता हूं ठीक है तो यहां पर दो इस्ट्रक्चर पॉ पॉसिबल है ठीक है शुरुबात में दो इस्ट्रक्चर यह वाले पॉसिबल है अकॉर्डिंग टू लुइस डॉट इस्ट्रक्चर बोट आप उससे निका सकते हूं यहां पर भी आपके इस तरीके से हो जाएगा आपको समझ में आ जाएगा तो इस तरीके से तो यह वाल आपका फोल्ओ ने सेकर करें क़ंष करें बहुत रिजम यहां पर निकालना चाहों तो कि तना आ जाएगा टिके शी आ और बिस निकालना चाहोंगा तो क्या जाएगा सिक्स माइनस सिक्स जीरो यहां पर भी फॉर्मल चार्ज अगर मैं निकालना चाहूंगा तो कितना आ जाएगा सेवन माइनस सेवन एक्वल टू जीरो मतलब फॉर्मल चार्ज के इसाफ तो यहां पर कोशिष करो ठीक है अब यहां पर कितना एक लेक्टून यहां पर तो इसलफर का यहां पर कितना एक इलेक्ट्रों यहां पर मतलब कितने इलेक्ट्रों को तीन इलेक्ट्रों को मुझे हटाने के लिए तो सिंस माइल स्थी बचे कितने इलेक्ट्रों क्या तीन इलेक्ट्रों में ये असे कर दिया तो आप अपस नहीं सकते तो मतलब मुझे किसका हेल्प लाइना पड़ागा तो इसमें क्या करूंगा लगा दिया देखो जहां से यहां मैंने एक कोडिनीट बॉंड लगा दिया और कोडिनेट बॉंड में कितने दो इलेक्ट्रों को भीज़ दी इसके पास और यहां पर देखो इस तरीके से बना दिया अगर मैं इसका फॉर्मल चार्ज निकालना चाहूं तो आप देखो को इन फॉर्मल चार्ज कोडिनेट बॉन्ट इस है वैजर सिंप्टल कोवलेंट बॉन्ट तो यहां पर कितना हो जाएगा बच्चों कि कैसे कांट करेंगे वेलेंस एलेक्ट्रन माइनस एलेक्ट्रन असाइंड और अगर मैं इसका फॉर्मल चार्ज निकालना चाहूं तो वेलेंस शेल में कितने बच्चो यहां पर वेलेंस शेल में कितने होते हैं समय तो यहां पर एक लॉन यहां बचेगा रहिए और वेलेंस शेल में कितने हो बच्चों निकालो वेलेंस शेहल है पर एक और यहां पर थेण छार पाच्छ एक दो तीन चार पांच तो यहां पर कितना जाएगा प्लैस वन तो आप देख सकते हों कि यहां पर ऐप देख लुख लगा फ्रॉइन Mom k Fr.I पर निक बस्टार्ण करूअ कर दौक अबर्फामा करेंगे आप को समझने के लिए मैंने आपको एक सिंपल तरीका बताए था अपने आप सारा काम बन जाएगा तो अब को मैं दबल बॉन से रिप्लेस करके देख लेता हूं तो कोडिनेट बॉन को आप एक सिंपल डबल बॉन से रिप्लेस कर दो अब आप निकालो फॉर्मल चार्ज तो यहां पर तो दो नंपर में सिंपल बना जाता हूं ठीक है यहां पर आपका लूइस डूट इस्ट्रक्शन फेल हो जाता है क्यों हो जाता है अब आपको समझ में आ गया होगा ठीक है अब हम देखतो पूब अच्चो कि यहां पर क्या होगा यहां पर अगर मैंने फॉर्मल चार्ज निकालना चाहा तो क्या निकलेगा फॉर्मल चार्ज एक्वाल टू वैलैंस एलेक्ट्रोण मतलब तो एक दो तीन चार इसको हाफ रेंगे पाँच छे छे अलेक्टरोन मतलब जीरो जहां पर निकालने चाहेंगे तो फॉर्मल चारज एक्वल टू सेवन मैनस सेवन इक्वल टू जीरो जहां पर भी आप लो निकालो सब्सक्राइब करते हैं लेकिन अगर फॉर्मल चाहिए अगर आपका डिस्ट्रीशन सही है तो हम इस इस्ट्रक्ट्टर को इस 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 अप्टेट्रुल से जाएगा हम किसको प्रिफेर्श देंगे फॉर्मल चाहिए ठीट्ट्रीशन को इतना आपका जीरो के नियम जाएगा बहुत श्रक्ट्यर आपका सही होगा वैसे दिख देखा जातों के इसाब सही यह वाला स्ट्ट्ट्र सही है लेकिन आपको में यह व्हाला सरी और है यह दोनों स्ट्रक्शक्चर गलत यह पिरि में आपको बता देजिए अपको समझ में करने तो देखो तोटल वेलेंस एलेक्ट्रोन तो तोटल वेलेंस एलेक्ट्रोन कितना होगा और टोटल एक्टोर टो अटेन नॉबल गेस कॉंफिग्रेशन एट मॉल्टिप्ला रवाइब यह भी आपका एट होगा सब्सक्राइब एट हो जाएगा एट मॉल्टिप्लाइब ऑफॉर्टी एलेक्ट्रों नाव टोटल बॉंड एलेक्ट्रों आपका कितना होगा टी आर माईनस टीवी यहां पर सुथी माईनस थparty टू इकवर्डी कितना हो जाएगा बच्चों एत एलेक्ट्रों अबक्लाव कितने फोर ब्यास हो जाएगा कोवालेंटि नाजयों सब्सक्राइब के साहट वहां SIM लाटकर्ण के ट जाएगा होगी नियुऊ आव्ट्ण छरी और Technology और अगर मैं इसका बनाना चाहूं तो इसका ऐसे बनेगा चार बनाने तो चार बन में इस तरीके से बना दी यह मैंने अब देख सकती हूं कि इसने एक अरेंज करना है करो कितने काम नाइन नाइन तो आ चुके अब तीन बचे तीन को कैसे असाइन करना है जैसे ही मैं यहां एक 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 करता हूं तो मैं यहां पर कोडिनेट बॉन लगा कि इसको रॉप्लेस करता हूं यहां पर फॉस्पॉर उसके पांच काम ने ठीक है और यहां पर अगर में बात करें तो यहां पर इसके वेले इसके कोई इलेक्ट्रम काम में नहीं आई तो मेले छीक है अब आप देख सकते हुगी क्या यह ऑक्टट फोलो कर रहा है वाइन टू त्री फोर फाइफ सीक्स से म तो फोलो कर रहा है लेकिन जब मैं इसका फॉर्मल चार्ज निकाल कि parenth़ुँगा तो इसका फॉर्मल चार्ज आपका कितना आज आ साइगा बश्यूंद पहती फॉर्मल चार्ज वेलेंस इलेक्टरों वाइनस नुम्बर उफ एलेक्ट्रों आशायं आन बैट अटम तो वान् आपको बमनेस में रिखा था नहीं नहीं है तो यहां परसेवन अगर निकाला चाहूं तो फॉर्मल चार्ज एक्वाल टू सेवन माइनशती एक विडियरो दो चाहूं तो कितना है जाएगा बट्यों और देख सकते हो कि यहां पर कोडिनेट बोंड है और निकालना जाओं तो क्या जाएगा बच्छो यहां निकलता फॉर्स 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 के लिए फार्मल चार्ज वैरेंस में पाच एलेक्ट्रॉन लेकिन यहां पर कितने एंग दिख रहे हम को तो यहां पर प्लस वन तो अकोडिंट टू कोडिनेट बोंड को सिंपली डबल बं से रिप्लेस कर दो आपका काम बन जाएगा तो यहां पर इसको मैं डबल बोंड से रिप्लेस कर दिया देखो आप देखो अगर मैं इसका और निकालना चाहूं तो अप्टेट में इलेक्ट्रों देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस फॉर्स वरस में दस इलेक्ट्रों ने लेकिन एक्स्पांडड़ और एक्स्पांड़ेट और यहीं और क्यों है बच्चों कि इसके पास टेंडे इस वज़े से आपको यहां पर एक्स्पांड़ेट होता है अगर मैं यहां पर निकालना चाहूं तो फॉर्मल चार डिस्टिबूशन तो कितना जाएगा यहां पर दो लोन पेर यहां पर आपके तीन लॉन पेर यहां पर भी तीन लॉन पेर यहां पर भी तीन लॉन पेर शेवन माईनेस सेवन मानेस सेवन माईनेस सेवन सेवन चेहां पर आपका सेवन गरए इसका निकालना चांग इसका जबलेप्रे बही malさ तो टो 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 यहां पर फॉर्मल चार्च के है कम्प्लीट लिए टू जी रो तो आपको ध्यान होना चाहिए अब हाइपर वेलेंट एटम क्या होते हैं हाइपर वेलेंट एटम के लिए आपका स्ट्रक्चर किस तरीके से बनेगा आप इसको किस तरीके से डिफाइन करेंगे काफी इजी कंसेट है अगर आप एक दो बार देखोगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा काफी इजी कंसेट है अब मैं आपको इसी से करना है कि कौन कौन से प्रॉसिवल थे कौन कौन से क्यों नहीं है एक तो पहला कॉशन यह और दूसरा कॉशन यह ठीक है अब दोनों में आपके थर पुरेट से ज्यादा अलिमेंट है अब आपका इस्ट्रक्चर क्या बनाओगे आप लोग मुझी मुझी इसका है कि के भेजना बच्च्छु त्रहां से मैं आपको क्योंकी काम झ bill ला टाइम आ अच्पर का हॉभ मग वाला टाइम आच्च्पर ने अपना पकड़िया है अब में च्टुलि पोई यह स्थार्ड तो इसी तरीके से सब से पहलाण तो इसी तरीके से में आपको बोल रहा हो कि जितना ड़्ट में आप लोग संजो गें कंशेप्ट को क्यों हुआ आप जब भी केमिस्ट्री पूरो तो अपने आप से एक ही क्वेश्चिन करें करो बच्चों क्यों है अगर आप क्यों कहीं जोंड़ पहोगे तो इसका मतलब क् गलत तो आप लोगों कुछ समझ में नहीं आ सकता तो हमेशार रीजन के साथ चलो खाओ इसी और और आपके बास रीजन नहीं है तो यह समझे लोग कि आप लोगों का पूरने के रीजन होता है एकसेप्षं क्यों आया मैंने बता दिया और कियो यह अप्लाई हुआ वह भी में ने बता दिया तो आप लोग यहां पर इस question को detail करना आप लोग structure बना के मुझे send करना I hope कि अगर आपको इस lecture से related को यह doubt आता है तो आप तो तुरंत मुझे भीजा करोगा ठीक है I hope कि आपको यह complete lecture समझना आया होगा so thanks for watching this